हेलो फ्रेंड्स, आज मैं नाश्ते की ऐसी रेसिपी आपके लिए लाई हूँ। यह एक नॉन फ्राइड रेसिपी है। ये रेसिपी हेल्दी के साथ साथ टेस्टी और यमी भी है। रेसिपी बच्चे बड़े सभी को पसंद आएंगी। रेसिपी बहुत ही कम सामानों से बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है। ये बच्चों के लंच बॉक्स या ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। ये बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है। छोटी मोटी भूख में भी इसे बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे आधी कटोरी सूजी को लिए हैं। यहाँ पे सूजी आप मोटी या पतली वाली कोई सा सूजी ले सकते हैं फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं। हम यहाँ पे आधी कटोरी सूजी से ही नाश्ता को तैयार करेंगे। तो इसके लिए एक मिक्सी जार को लेंगे हम, उसमें हम सारे सूजी को डालेंगे। सूजी आप अपने हिसाब से फ्रेंड ज़्यादा या कम ले सकते हैं। साथ ही हम उसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच दही। अब हम इसमें डालेंगे आधी कटोरी से थोड़ा कम पानी। तो फ्रेंड्स, जिस कटोरी से हम सूजी को लिए हैं उसी कटोरी से हम पानी को लेंगे। नाश्ते के टेस्ट को बढ़ाने के लिए अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच चीनी, एक से दो चम्मच कुकिंग ऑयल और स्वाद अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स, अब जार का ढक्कन लगा के सभी का एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे सूजी का एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लिए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। हमारा नाश्ते का मिश्रण जो है अब तैयार हो चुका है पीस के। ये देखिए, बिल्कुल स्मूथली पिसा हुआ है, चिकना सा। तो फ्रेंड्स, इस मिश्रण को एक मिक्सिंग बाउल में हम निकाल लेते हैं। यहाँ पे हम फ्रेंड्स यहाँ पे हम फ्रेंड्स मिक्सिंग जार को अच्छे से क्लीन कर लेंगे ताकि हमारा मिश्रण जो हो वेस्ट ना हो। अब हमारा मिक्सिंग जार जो है अच्छे से क्लीन हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नाश्ते को तैयार करने के लिए अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे बारीक कटा हुआ टमाटर की जगह गाजर, प्याज, पनीर कोई सा भी सब्ज़ी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब यहाँ पे टमाटर डाल के हम इसे अच्छी तरह से मिश्रण में मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे बेकिंग पाउडर की जगह बेकिंग सोडा या इनो सॉल्ट भी ले सकते हैं। और इसे एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से मिक्स करते हुए इसे चलाएंगे। तो फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारा मिश्रण कितना अच्छा तरह से मिक्स हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे बैटर को साइड में रख के कटोरियों को ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके पास अगर कटोरी को ग्रीस करने के लिए तो आप इस तरह से आसानी से अपने कटोरियों को ग्रीस कर सकते हैं। कटोरियों में ऑयल ग्रीस करने से हमारा नाश्ता बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा, ये बिल्कुल कटोरी में चिपकेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम आसानी से सारे कटोरियों में ऑयल को इस तरह से देखिए ग्रीस कर लिए हैं। फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे डालेंगे आधा छोटी चम्मच साबुत जीरा। जीरा डालने से हमारा नाश्ता बिल्कुल टेस्टी बनेगा। तो फ्रेंड्स, जिस समय हम नमक डाले थे नाश्ते में उसी समय हमें जीरा मिक्स करना था, उस समय हम भूल गए थे, तो अब हम इसमें जीरा को ऐड कर दिए हैं।
नाश्ता बनने के लिए हमारा बैटर रेडी है। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे गैस पे एक पैन को रख दिए हैं। पैन में एक गिलास पानी डाल के इस तरह से जाली वाली प्लेट को रख कर इसे गर्म होने देंगे। जब तक हमारा पानी गर्म होगा फ्रेंड्स, तब तक हम इसे कटोरी में मिश्रण को निकाल लेंगे। इस तरह से वेटर को हमें कटोरी में पूरी नहीं भरनी है, इसे कटोरी को खाली ही रखना है, क्योंकि फ्रेंड्स जब हमारा नाश्ता पकेगा तब हमारा नाश्ता काफ़ी फूल जाएगा। नाश्ते का बैटर जो है कटोरी से बाहर ना आए। तो फ्रेंड्स, हम कटोरी में मिश्रण को डाल के इस तरह से मिक्सिंग बाउल को भी क्लीन कर लेंगे कि हमारा बैटर जो है वेस्ट ना हो, और इसे सभी को टैब कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा पानी भी अब गर्म हो चुका है। तो एक एक करके हम सारी कटोरी को पैन के ऊपर जाली वाले प्लेट पे रख देंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे नाश्ते को लुक को बढ़ाने के लिए, टेस्टी के साथ इसे यमी बनाने के लिए यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं शिमला मिर्च का पाउडर। आपको तीखा पसंद है तो आप यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। हम यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज नहीं किए हैं क्योंकि ये नाश्ते को बच्चे भी खाएंगे। और इसे ढककर पाँच से दस मिनट तक इसे पकने देंगे। दस मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाएंगे और देखेंगे कि हमारा नाश्ता पका है या नहीं। हम यहाँ पे नाश्ते को चेक करने के लिए एक टूथपिक डालकर इसे चेक कर रहे हैं कि हमारा नाश्ता पका है या नहीं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता पक गया है। एक टूथपिक कितने सफाई से निकल गई है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ करके हम इस नाश्ते को पैन से बाहर कर लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इस नाश्ते को ठंडा होने के लिए रख दिए हैं। जब हमारा नाश्ता ठंडा हो जाएगा तब इसे एक कटोरी को लेंगे और इस तरह से हाथों से प्रेस करते हुए इसे डिमोल्ड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता बिल्कुल भी चिपका नहीं है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इस तरह से सारे नाश्ते की कटोरी को इस तरह से हाथों से प्रेस करके इसे डिमोल्ड करेंगे। अब हम इस तरह से हाथों से थपथपाकर इस नाश्ते को हम स्मूथली बाहर निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता बिल्कुल भी चिपका नहीं है, ये कितने आसानी से कटोरी से निकल चुका है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता कितना अच्छा तरह से पक गया है। यह बिल्कुल देखने में यमी लग रहा है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह हम सारे नाश्ते को कटोरी से बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरी ये रेसिपी अगर पसंद आए आपको तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स एक वीडियो को बनाने में हमें पाँच से छः घंटे का समय लग जाता है। फ्रेंड्स, इस तरह से हम सभी नाश्ते को एक प्लेट में निकाल लिए हैं। तो फ्रेंड्स, है ना हमारा नाश्ता हेल्दी के साथ साथ बिल्कुल यमी।
आप इसे छोटी मोटी भूख में भी बना सकते हैं। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। आप ब्रेकफास्ट में भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता बिल्कुल सॉफ्ट और फुला फुला बना है। बिल्कुल ब्रेड की तरह हमारा जालीदार नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसे हम तोड़ के दिखाते हैं। ये देखिए, हमारा कितना स्पंजी नाश्ता बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे आप कोई सा चटनी के साथ या टमाटो केचप के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी अगर पसंद आए आपको तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।